यह देखी किसान का नाम है सेलेन बर्मन यह चुहर खाटा काली बड़ी कुछ भी हर जिला के किसान है तो यह तम्माखु का खेती किये हैं लेकिन जो है एक साइड में लेफ साइड में जो देख रहे हैं यह प्लोट में टैग बायनिक का इस्तेमाल किये हैं राइट साइड मे में से एक पत्ता तोड़ने के लिए और जहां पे नहीं दिए हैं वहां सँ एक पत्ता तोड़ने के लिए उसमें पत्ता का weight необходимо में दोनों plot एक ही दिन लगा गया है ठोनों plot का तंबाकु जो है एक ही दिन लगा गया है तो उसका difference आसमान जमिन का है टेकपानिक बहुत अच्छा है् ये उमी साथ में शिवाल खौड़ का हम दिंग ऑफ आवा है तक लेक ंवी से डिया हुत हुआ sharpen नहीं नहीं यह तिक थर अभी मिटे मुझे रख रहा हूं कितना डिफरेंस है पता का साइज एक ही दिन लगा हुआ है एक टैग बाइनिक दिया हुआ है एक टैग बाइनिक नहीं दिया हुआ एक ही दिन लगा हुआ प्लैंट में कितना डिफरेंस आप मार्वेलस डिफरेंस यह किसान देखिए इनका नाम है मोनोतोस राय यह उसक बड़ी गाउं किया है जिलक कुछ विहार यह भी जो तंबाकू लगा है इनके बेंग साइड में जो प्लॉट देख रहा है इसमें पूरा टैकबायनिक का सुपर पाउर जी का इस्तमाल किया है तो टैकबायनिक देने स इनका क्रॉप जो है तंबाकू का क्रॉप बहुत अच्छा हुआ है उस गाउं में सबसे बहतर है तो कितना ग्रोथ हुआ है इतना बढ़िया ग्रोथ हुआ है दुसरे जगह से लोग आ रहे हैं देखने के लिए एक प्लॉट को यह जो प्लॉट है इसमें टैकबायनिक नह अब देखिए पत्ता का साइज देखिए कितना बढ़िया है कितना कलर है बहुत अच्छा वेट है अब देखिए नाप में देखिए यह एक विगत है एक विगत है और चार उंगली है तो यह पत्ता देखिए कितना सुन्दर है और यह पत्ता देखिए यहां पर कितना छोट इसमें टैकबानिक नहीं दिया गया है, कितना छोटा प्लोट है, कितना छोटा पत्ता है, कितना यह है, अभी देखी, हाइट में भी देखी, कितना सुंदर यह देखी, इनका घुटना तक हुआ है, इसमें टैकबानिक नहीं दिया गया है, अभी देखी, इसमें टैकबानिक तक पहुंच गया है, एक्सिलेंट रिजल्ट है, एक्सिलेंट ग्रोथ, एवरिटिंग, एक्सिलेंट टैक बाइनिक देने से, पूरा आश्मा जमीन का फरक हो गया,